नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में Motorola Edge 50 Fusion 5G vs Nothing Phone 2A 5G का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो 50 Fusion में 6.38 इंच जब की 2A 5G में 6.37 इंच की लेंग मिलती है जो की सेंग जैसी ही है विडि की बात करें तो 50 Fusion में 2.88 इंच जब की 2A 5G में 3 इंच की विडि मिलती है बात करें थिकनेस की तो 50 Fusion में 0.31 इंच जब की 2A5G में 0.34 इंच की थिकनेस मिलती है जो की 50 Fusion से ज़्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो 50 Fusion में 175 ग्राम्स जब की 2A5G में 190 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की 50 Fusion से ज़्यादा है चलिए, अब हम डिस्प्ले की तुलना करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो, 50 Fusion में P.O.L.E.D. जब की 2A 5G में Flexible AMOLED की डिस्प्ले मिलती है Aspect Ratio दोनों फोन में सेम ही, 20 Ratio 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो, 50 Fusion में 6.67 इंचेज जब की 2A 5G में 6.7 इंचेज मिलती है डिस्प्ले रेजोलूशन, 50 Fusion में 1080x2400PX FHD+, और 2A 5G में 1084x2412PX FHD+, मिलता है Screen to Body Ratio, 50 Fusion में 90.7 प्रतिशत जब की 2A 5G में 87.8 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो, दोनों फोन में सेम ही 395 पिक्सेल प्रती इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों, सबसे पहले बात करें में कैमरा की तो, 50 Fusion में 2 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की प्राइमरी कैमरा और आफे में अल्टर वाइड आंगल कैमरा देखने को मिलता है और, 2A5G की बात करें तो इसमें भी हमें 2 कैमरा देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो, 50 Fusion में 14 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और 2A5G की बात करें तो उसमें 10 डिफेरिंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो 50 fusion में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 4 different features मिलते है और 2A5G में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 5 different features मिलते है आए अब बात करते हैं hardware के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU और RAM की जानकारी देखेंगे hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करें तो, 50 Fusion में Adreno 710 जबकी 2E5G में Mali G610MC4 मिलता है चिप सेट की बात करें तो, 50 Fusion में Qualcomm Snapdragon 7 Gen 2 और 2E5G में MediaTek Dimensity 7200 Pro MT6886 मिलता है बात करें RAM की तो दोनों फोन में सेम ही, 2 option देखने को मिलता है और दोनों फोन में सेम ही 8GB, 12GB की RAM मिलती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो दोनों फोन में सेम ही दो विकव देखने को मिलता है और दोनों फोन में सेम ही 128GB, 256GB की storage मिलती है expandable memory दोनों फोन में नहीं है operating system दोनों फोन में Android V14 देखने को मिलती है बात करें तो दोनों फोन में 5000mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं colors की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही तीन colors option देखने को मिलते है सब information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो 50 fusion में दो वेरेंट देखने को मिलते हैं जो की 8 GB RAM 126 GB स्टोरेज के साथ 22,999 रूपीज 12 GB RAM 256 GB स्टोरेज के साथ 27,900 रूपीज में मिल जाता है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांजन गौन्स यानि की फायदे और नुक्सान की दो दोनों फोन में 8 फायदे और 5 नुक्सान देखने को मिलता है फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है में कैमरा में दोनों फोन सेम ही है फ्रन्ट सल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में 50 fusion आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें वीवोवी 35 जी है दुसरा शाउमी 14 सिवी 5 जी है तीसरा टेक्नो कैमिंग 30 प्रेमियर 5 जी है और लास्ट कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें 1 प्लस 12 आर 5 जी है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी प्रेयो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो क्रप्याय से लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना न भूले